हेलो फ्रेंड्स, प्लीज़ subscribe कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए मेरी लेटेस्ट सभी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। ये प्रोसेस बिल्कुल फ्री है।
Hello friends, I am back with my new video. जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे how train move, और आपने थंबनेल में भी पढ़ लिया होगा। सो फ्रेंड्स, मैंने ये टॉपिक क्यों चुना वीडियो बनाने के लिए? फ्रेंड्स, क्योंकि हम लोग ट्रेन में सफ़र करते हैं और रेल फैनिंग करते हैं। सो फ्रेंड्स, कभी ना कभी आपके ख्याल आता होगा माइंड में कि कैसे ट्रैक पर ये ट्रेन चल पाती है, है ना फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, मैंने एक डायग्राम बनाने की कोशिश करी है यहाँ पे आपको समझाने के लिए। अगर वीडियो, वीडियो अगर थोड़ा लंबा हो जाए तो फ्रेंड्स प्लीज़ देखिएगा ज़रूर, लेकिन आपको मज़ा ज़रूर आएगा और कुछ नया जानने को ज़रूर मिलेगा। और ऐसी वीडियो आगे आती रहेंगी, आप subscribe ज़रूर कर देना मेरे चैनल को और शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। सो फ्रेंड्स, चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो में आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा। देखिए, सबसे पहले मैंने एक डायग्राम बनाया है, आप इसमें समझ सकते हैं एक ट्रेन है, ये कोचेस हो गए और ये लोकोमोटिव हो गया। सो फ्रेंड्स, ट्रैक क्या होता है? जो रेल्स से मिलके बनाता है। रेल्स देखें आपने, जो आपके स्टील के जो रेल्स होते हैं उनसे ट्रैक मिलके बनाते हैं, वही रेल्स हैं। तो इन रेल्स के ऊपर आखिर ये चलती कैसे है ट्रेन? सो फ्रेंड्स, समझने के लिए हम सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं। देखिए, ये लोकोमोटिव हो गया। लोकोमोटिव के अंदर एक कैबिन ही हो गया, एक कैबिन ही हो गया। और, अ, आपका अगर यहाँ पे, अ, बोगी में एक्सल यहाँ पे है और कुछ एक्सल यहाँ पे है, तो इन सभी एक्सल के लिए अलग-अलग ट्रैक्शन मोटर यूज़ हुई हैं। ट्रैक्शन मोटर, ये मोटर हो गया, एम से जो है ये मोटर है, ट्रैक्शन मोटर, और ये व्हील है। सो फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पे एक मेन चीज़ बताने वाला हूँ। जो ये मोटर होती है कभी भी डायरेक्टली व्हील से कनेक्ट नहीं होती है। ये जो मोटर है, अब इस डायग्राम पे आ रही है ज़रा, आपने गियर रेशो का नाम सुना होगा, गियर रेशो वीडियो भी देखी होंगी यूट्यूब पे। गियर रेशो क्या होता है? जैसे गियर रेशो, जैसे वेब सेवन का गियर रेशो होता है सेवेंटी टू रेशो ट्वेंटी, तो क्या हुआ सेवेंटी टू इसमें है तीथ, तो इसमें ट्वेंटी तीथ है, तो ऐसा होता है, होता है ना। सो फ्रेंड्स, मोटर क्या करेगी? Tractiveeforce, mechanical force generate करेगी। और जैसे कि मैं एग्जांपल दे सकता हूँ आपको, ये आपकी मोटर हो गई, ये, ये जो ये घूम रही है, इससे आपका tractiveeforce जनरेट होता है, या फिर आप मैकेनिकल आउटपुट बोल सकते हैं जो कि जनरेट होता है। ये मोटर सीधा व्हील से कनेक्ट नहीं हो सकती। यहाँ पर आपको कुछ गियर मैकेनिज्म की ज़रूरत होती है, वही यहाँ पे गियर होता है, ठीक है। तो जो एक्सल होते हैं उस एक्सल पे गियर बॉक्स होता है, उस गियर बॉक्स को कनेक्ट करते हैं मोटर के शाफ्ट से। ये जो मोटर का शाफ्ट होता है, ठीक है, ये घूमता है। तो ये शाफ्ट गियर बॉक्स से कनेक्ट होगा, फिर गियर बॉक्स एक्सल में लगे व्हील से कनेक्ट होंगे और व्हील तब घूमेगा, ठीक है। तो इस पूरे मूवमेंट से tractiveefforce जनरेट होती है। क्या होती है? tractiveefforce। तो tractiveefforce क्या होती है? जो जनरेट होती है due to the mechanical output of the motor which is given to the gear box, and जो आ, ये व्हील घूमेगा वो tractiveefforce की वजह से घूमेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब आगे चलते हैं। ये I hope कि मेरे को लगता है कि आपको ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। हमेशा याद रखना ये कभी भी डायरेक्ट कनेक्ट नहीं होता है, ठीक है। अब हमने tractiveefforce तो जनरेट करा दी, अब इस डायग्राम पे आ जाइए। ये रेल है, उस पर ये व्हील है। अभी मैं नहीं कहता हूँ कि ट्रेन चल गई है, ट्रेन नहीं चली है, मैं नहीं मानता ट्रेन चली है, क्योंकि अभी तो tractiveefforce जनरेट हुई है जिससे ये व्हील घूम रहा है। अब यहाँ पे मेन चीज़ आती है, इस रेल और व्हील के बीच में एक चीज़ का होना बहुत ज़रूरी है जिसकी वजह से ये ट्रेन चलना स्टार्ट होएगी। उससे हम कहते हैं फ्रिक्शन, घर्षण। सुना होगा आपने और आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा भी होगा। Friction is a necessary evil. Necessary evil है, इविल भी है, मीन्स ज़रूरी भी है और ज़्यादा हो जाए तो भयानक भी है। फ्रिक्शन नहीं होगा तो ये व्हील घूमता रहेगा, ये व्हील चलेगा नहीं बिल्कुल भी इस रेल के ऊपर। जब थोड़ा सा उतना अमाउंट का फ्रिक्शन यहाँ पे आ जाएगा जितना कि रिक्वायरमेंट है, तब ये व्हील यहाँ से इस रेल पर चलना शुरू करेगा, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं इस रेल पर ऑयल ऑयलिंग कर दूँ, इतनी ऑयलिंग कर दूँ कि यहाँ फ्रिक्शन इतना कम हो जाए कि यहाँ पे फिर चलने लायक ही ना रहे, तो ये व्हील क्या करेगा? tractiveefforce की वजह से ओनली घूमेगा, घूमता रहेगा। ट्रैक्टिव एफर्ट कहाँ से आएगा, ठीक है। ट्रैक्टिव एफर्ट भी एक नई चीज़ है, उसके बारे में मैं वीडियो ले आऊँगा, कल तक वो वीडियो आ जाएगी। सो फ्रेंड्स, अभी हम ट्रेन के मोशन पे करते हैं फोकस। चलिए अब सो फ्रेंड्स अब नीचे आ जाते हैं। हमारा मोटिव क्या था? ट्रेन का मोशन कराना। मोशन कैसे होता है? देखो, मोशन कराने के लिए सबसे पहले हमने tractiveefforce जनरेट करा दी थी, ठीक है। व्हील का घूमना कैसे घूमता है पता लग गया आपको। अगली चीज़ मैंने लिखी है यहाँ पे फ्रिक्शन, जिसे हम इस कंडीशन में, जब हम ट्रेन वाली कंडीशन की बात करें तो एडहेशन भी कहते हैं, एडहेशन, ठीक है, which exist between the wheel and track. जो ट्रैक है, रेल्स है, rails and at the point of contact of rail and wheel, यहाँ पर ये फ्रिक्शन होता है। ठीक है फ्रेंड्स, समझ सकते हैं। ये मेरा एक एग्जांपल अच्छा नहीं दे रहा हूँ मैं, लेकिन फिर भी इससे जल्दी आपको समझ में आएगा क्योंकि ऊपर से ये सपाटी से व्हील मांग, मान सकते हैं आप। ये देखिए, ये व्हील इसके, ये देखो ये यहाँ पे रखा है। अगर मैं बोलूँ कि जो ये सरफेस है इसमें कुछ फ्रिक्शन नहीं है तो ये क्या चल, ये यहाँ पे रखा रहेगा? नहीं रहेगा। इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन ख़त्म हो जाएगा, मतलब अगर नहीं होगा तो ये स्लिप करना शुरू कर देगा। यही कंडीशन मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। तो ये एडेशन और फ्रिक्शन समझ गए होंगे आप। सो फ्रेंड्स, वेट, तीसरी चीज़ आती है वेट। व्हील का खुद का वेट और ऊपर बॉडी का वेट, सारा वेट मिल करके इस ट्रैक पे पड़ रहा है। रेल इस सरफेस है, सर के सरफेस के ऊपर weight plus weight and surface के बीच में फ्रिक्शन प्लस tractiveefforce मिल करके ट्रेन का मोशन तैयार करते हैं। Generated by motor, tractiveefforce exist between wheel and track, friction या एडिशन कहते हैं ट्रेन के मामले में। अगर या फिर कंडीशन जब ट्रेन की आए तो आप बोल सकते हैं इसे एडिशन। एंड यहाँ पर आएगा वेट। वेट क्या है? व्हील पर लोको का वेट या फिर कोचेस का वेट या फिर व्हील का खुद का वेट, ठीक है, जब तक वेट होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ तक तो ये कंडीशन मैं जो आपको समझा रहा हूँ आपको समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से, तो ये लगता है। अगर फ्रेंड्स आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ प्लीज़ करके आप कमेंट बॉक्स पे लिखिए, मैं तो तैयार बैठा हूँ आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए। सो फ्रेंड्स अभी तक हम ट्रेन को देखते ही थे, आज हमने ये भी जाना कि ट्रेन चलती कैसे है। इस ट्रेन को यूँ ही नहीं चला सकते हम, ट्रेन के चलने के लिए भी बहुत मैकेनिक्स की ज़रूरत होती है। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें भी आगे हम बहुत आगे बढ़ेंगे। tractiveefforce, हॉर्स पावर, कई कई तरह की चीज़ें होती हैं जो मायने रखती हैं एक ट्रेन को ट्रेन बनाने के लिए। ट्रेन चल यूँ ही नहीं सकती, उसके लिए बहुत से पैरामीटर्स होते हैं जिनको ध्यान में रखना पड़ता है। ये फ्रिक्शन या एडहेशन, ये वो पैरामीटर है जो सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है ब्रेकिंग सिस्टम को डिज़ाइन करने के लिए। कोई भी ब्रेकिंग सिस्टम अगर लोकोमोटिव का या ट्रेन का डिज़ाइन करते हैं या फिर किसी भी ऑटोमोबाइल का डिज़ाइन करते हैं, इस एडहेशन के लेवल के अकॉर्डिंग ही तैयार करते हैं। ओके फ्रेंड्स, सो अगर आपको कुछ भी इसमें डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये वीडियो आपको कैसे लगी और अगर आपको आगे भी ऐसी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। और I hope मैंने आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करी और आज हमने जान लिया कि how train move. आगे हम जानेंगे कि ट्रेन के मूवमेंट में क्या क्या डिफ़िकल्टीज आती हैं, हॉर्स पावर क्या होता है, ट्रैक्टिव एफर्ट क्या होता है। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही। God bless you all and bye bye.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.